हेलो दोस्तों, आज एक हम बात करेंगे एक नए टॉपिक पे स्क्वायर निकालना कि स्क्वायर अगर क्वेश्चन में आ जाए स्क्वायर बन के उसमें कितने स्क्वायर बने हैं, कितने वर्ग हैं एक चित्र में, तो उसको कैसे फाइंड आउट करते करते हैं, उसका शॉर्ट ट्रिक देखते हैं। आइए देखते हैं। तो मान लीजिए पहला क्वेश्चन दिया है, मैं पहले क्वेश्चन का वो बता देता हूँ। व्हेन रो और कॉलम, ठीक है, रो और कॉलम क्या हो, column C O L O U M, column क्या हो, इक्वल हो। जब रो और कॉलम इक्वल हो तो कैसा बनेगा आपका, तो क्या शॉर्ट ट्रिक है, तो मैं पहले बना दे रहा हूँ आपको। ना है, हम्म, एक और, एक और, एक दो तीन, ठीक है, वन रो और कॉलम दो तीन, ठीक है। तो जब ऐसा हो तो आपको क्या करना है, यही बना है, बना है, ठीक है। तो आपको क्या करना, कुछ नहीं, तीन का स्क्वायर नौ, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर एक, यानी कि नौ चार तेरह और एक चौदह। आपको इस तरीके से, यानी कि इन संख्याओं को क्या कर देना है, वर्ग कर देना, तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर, और सबको ऐड कर देना, क्या आ जाएगा, चौदह आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये समझ में आ गया होगा। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, ठीक है। आ, हम्म, दिया है एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, दो तीन और चार, ठीक है। ये क्या है, जब रो और कॉलम बराबर हो तो क्या है, रो और कॉलम बराबर है तो चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर और एक का स्क्वायर, यानी कि सोलह, तीन का नौ, दो का चार और एक का एक, यानी कि सोलह नौ पच्चीस, चार उनतीस और एक तीस आंसर। ठीक है, तो आपको क्या करना है, जब रो और कॉलम बराबर हो तो उसके अंदर का स्क्वायर करके क्या कर देना है, जोड़ देना। आइए दूसरा उसके बाद करते हैं। जब रो और कॉलम बराबर ना हो, ठीक है, तो ये देखिए कैसे होगा सवाल। फिर एक दो तीन तीन चार दिया हुआ है यही, ठीक है। जब रो और कॉलम ना बराबर हो तो आपको क्या करना है, सीधा मल्टीप्लाई, तीन इंटू चार, दो इंटू तीन और एक इंटू दो या टू इस टू वन। तो आपको क्या करना है, चार तिया बारह, दो तिया छः और दो एक नम दो, यानी कि बारह छः अट्ठारह दो बीस। आपको इसका मल्टीप्लाई करना है, फिर इसका, फिर इसका, तो कितना हो जाएगा, बीस आ जाएगा, ठीक है। और करा देता हूँ मैं आपको क्वेश्चन, ठीक। अब मैं दूसरे दूसरे से करा रहा हूँ, ठीक है, वो मैंने अपने नोट से कराया, अब मैं कुछ बुक से करा रहा हूँ, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। मान लीजिए अगर पेपर में आपके ऐसा आ जाए, हाँ ठीक है, ठीक है, ऐसा आ जाए, क्या करना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये हो गया ना। देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक। इसमें क्या आकृति में वर्ग निकालने हैं आपको, तो आठ ये हो गया, ठीक। फिर क्या हुआ, नौ, फिर दस, फिर ग्यारह, फिर बारह, तेरह और एक पूरा क्या हुआ, चौदह। तो कितने आएंगे वर्ग, कितने वर्ग होंगे, चौदह होंगे वर्ग। क्लियर है, ये आपको समझ में आ गया होगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, फिर उसके बाद नौ, ये दस, फिर ये क्या ग्यारह, फिर बारह तेरह और एक ये कितना हो गया चौदह। आइए दूसरा करा देता हूँ आपको, हम्म, ठीक है, ये समझ में आ गया होगा। ये शायद एक ही हो गया, वही सवाल हो गया। चलिए कर दे रहा हूँ तब भी। तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर एक, यानी कि नौ चार तेरह और एक चौदह आंसर, ठीक है, ठीक। चलिए ये फिर से वही हो गया, कोई बात नहीं, मैं दूसरा करा देता हूँ आपको। हम्म, थोड़े बड़े करा देता हूँ। एक दो तीन चार, ठीक है, एक, दो, तीन, चार, दो, तीन, चार, तो यानी कि रो और कॉलम बराबर है बस। चार का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, एक का स्क्वायर, सोलह, नौ, पच्चीस, चार, उनतीस और एक तीस आंसर। ठीक है, ये हो गया। आइए और करा देता हूँ मैं आपको। ठीक है, तो इसमें क्या करना है, वर्ग निकालना है। ठीक है, तो पहला एक, एक वर्ग, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः सीधे हो गया ना, यानी कि ये देखो एक हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, ये पाँच हो गया, ये छः वर्ग हो गया। छः के बाद एक ये देखिए सात, ठीक है, ये देखिए सात और एक ये आठ, आठ हो गया, यानी कि छः प्लस दो कितना, आठ हो गया। अच्छा आइए आठ के बाद देखते हैं। आठ के बाद हो गया आपका, यहाँ बना वर्ग नहीं, आठ के बाद नौ, आठ के बाद आपका एक नौ, ठीक है, हाँ नौ, ठीक, प्लस एक, यानी कि कितना हो गया, नौ दिया है, कितना हो गया, नौ, ठीक है ना। ये आपको समझ में आ गया होगा। एक दो तीन चार पाँच छः, छः के बाद देखिए, छः के बाद एक सात, सात के बाद आठ, आठ के बाद एक नौ, ये हो गया आपका आंसर। ठीक, हम्म, ये अच्छा क्वेश्चन है। एक दो तीन चार, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक। इसके बाद बनाया है यहाँ पे ठीक है, इसके बाद यहाँ पे, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे, ठीक है। तो आपको मालूम ही है, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, यानी कि चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, एक का स्क्वायर एक, यानी कि सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस और एक तीस, ठीक है। तीस के बाद इकतीस और एक बत्तीस, तैंतीस और एक चौंतीस, पैंतीस और एक छत्तीस, सैंतीस और एक अड़तीस, यानी कि टोटल कितना हो गया अड़तीस आंसर। देखें आंसर अड़तीस दिया हुआ है, थर्टी एट, थर्टी एट दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो आपको समझ में आ गया होगा नीचे वाला अंदर वाला स्क्वायर और ये दो बन रहा है, एक ये और एक ये, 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 यानी कि कितना आएगा अड़तीस आंसर आ जाएगा। आइए और कर लेते हैं। अगर मान लीजिए ऐसा आ जाए, एक दो तीन चार, फिर भाई सिंपल है, एक दो तीन चार, नहीं एक दो तीन चार दो तीन चार, यानी कि चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, एक का स्क्वायर एक, सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस और एक तीस, इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस पैंतीस छत्तीस, यानी कि थर्टी सिक्स आएगा आपका आंसर इस क्वेश्चन का। आइए नेक्स्ट कर लेते हैं। थर्टी सिक्स दिया हुआ है, थर्टी सिक्स दिया हुआ है, ठीक है, ये देख लिया आपने। आइए दूसरा करता हूँ, ठीक है, एक दो तीन चार, ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम्म, आइए, ठीक है, तो ये हो गया एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, ठीक है, यानी कि कितना हो गया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो ये सीधे हो गए। आठ के बाद नौ दस और एक ग्यारह, बारह तेरह और एक चौदह, पंद्रह सोलह और एक सत्रह, ठीक है, टोटल कितने होंगे, सत्रह आंसर होंगे। देखें हैं सत्रह, नहीं भाई ये बीस दे रहे हैं, हाँ बीस, फिर से गिन ले रहे हैं, देखते हैं एक, हाँ बीस होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है, ठीक है, आठ के बाद देखो नौ, नौ के बाद दस, आठ के बाद ये देखो नौ, नौ के बाद ये दस, और दस के बाद क्या ये ग्यारह, ग्यारह के बाद बारह तेरह और एक चौदह, पंद्रह सोलह और एक सत्रह, अट्ठारह उन्नीस और एक बीस, यानी कि कितना होगा बीस आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर क्या होगा, बीस होगा, सत्रह नहीं होगा। ठीक, आइए और कर लेता हूँ कुछ सवाल, और जो भी आपको ना समझ में आए तो वो आप कमेंट करके आप मुझ-, मुझसे उस सवाल को पूछ सकते हैं। ठीक है, हम्म, ठीक, आइए तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये तो सीधे सीधे हो गए नौ, ऐसे लिख लिया नौ, प्लस में आओ एक दो तीन चार और एक पाँच, एक दो तीन चार और एक पाँच, ठीक है, अच्छा ठीक, तो ये हो गया, यानी कि पाँच पाँच दस नौ उन्नीस, ठीक, और क्या दिया है और कुछ, उन्नीस के बाद आओ, उन्नीस के बाद, उन्नीस के बाद देगा, हाँ उन्नीस दिया हुआ है, ठीक, उन्नीस का बाद देखिए आप बीस, ये देखिए बीस, बीस है, बीस के बाद इक्कीस, ठीक है, इक्कीस दिख रहा है ना आपको, ये इक्कीस, इक्कीस के बाद देखो आप, हाँ, हम्म, बाईस, बाईस, तेईस और एक चौबीस, तो टोटल कितना हो जाएगा चौबीस आंसर। ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर कितना होगा चौबीस। आइए और कर लेते हैं।
और कर लिया जाता है। हम्म। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। अगर मान लीजिए आपके आ जाए पेपर में कैसा, ये हो गया। हम्म अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए, ऐसा बना है, ठीक है, और ऐसा बना है, ठीक है, और ऐसा बना है, ठीक है, फिर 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 ऐसा बना है, फिर ऐसा बना है, ठीक है। तो इसमें पूछे कि कितने वर्ग हैं, तो आपको मालूम है एक दो तीन चार और एक कितना पूरा पाँच, तो इसका आंसर क्या होगा, पाँच होगा, ठीक है। दिया है, दिया है, ठीक है। ये देखिए, चलिए आइए और करते हैं, ठीक। उसके बाद दिया है बीच वाला, ठीक है। तो एक दो तीन चार, दो तीन चार, आपको मालूम है जब रो और कॉलम बराबर तो आपको क्या कर देना है, सोलह, चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार और एक का स्क्वायर एक, सोलह नौ पच्चीस चार उनतीस और एक तीस, तीस इकतीस बत्तीस तैंतीस चौंतीस और एक पैंतीस, यानी कि टोटल कितना हो गया पाँच, यानी कि कितना हो गया थर्टी फाइव आंसर, ठीक है। आइए और कर लेते हैं, ये आप नोट कर लीजिएगा सही से, ठीक है दोस्तों। लास्ट सवाल और करा देता हूँ, अगर ऐसा आ जाए, ठीक है, और पूछे, ठीक है, कितने वर्ग हैं, तो कितने वर्ग हैं, एक दो तीन चार और एक कितना, एक कितना पूरा पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार और एक पाँच, ठीक है दोस्तों। तो ये मैंने आज आपको स्क्वायर बताया है, आप इसको नोट कर लीजिएगा। इससे पहले भी मैंने कुछ पार्ट करा दिए हैं फिगर काउंटिंग के, तो वो भी आप देख लीजिएगा और एक जगह नोट कर लीजिए और उसकी मतलब ये आप रिवीजन करते रहिए। ऐसे ही मैं आपको कुछ इम्पोर्टेंट, अ, जो वीडियोस होंगे, अ, सब मतलब लेसन के मैं आपको बताता रहूँगा और जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है आती हैं वो भी मैं बताता रहता हूँ, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में।